हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। कहते हैं ना, जब शो को संभालना होता है तो सबसे पहले प्रोड्यूसर उसमें लीप देने की कोशिश करता है ताकि जो है शो बच जाए। और जब किसी बच्चे की कहानी दिखाई जाती है ना, तो हंड्रेड परसेंट जो है लीप आना ही होता है, जहाँ पे उसका स्ट्रगल दिखाया जाता है, कहानी की शुरुआत होती है। सोनी पर काफ़ी अच्छे शो आते हैं, काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट होता है, लेकिन टीआरपी नहीं आ पाती। या ये कहें कि जो है सोनी टीवी पर जो है आम जनता नज़र नहीं डालती। बस उनका दबंगी जैसे शो तो पसंद आते हैं, लेकिन वो जब सोनी पे आए तो वो उन्हें इतना ज़्यादा नहीं देखते हैं। लोगों की पसंद जो है सबसे ज़्यादा जो है दंगल, स्टार प्लस, कलर, जी, इन पर ज़्यादा रहती है। तो चलिए मैं बात करने वाली हूँ आपके सोनी के मोस्ट Popular Show दबंगी की। तो जिसकी कहानी एक छोटी बच्ची से शुरू होती है जो एक दबंगी टाइप की है, जिसके पिता भी एक दबंग है और जिसकी परवरिश में वो पलेगी, वो दबंग तो ज़रूर है लेकिन उनके संस्कार काफ़ी अच्छे होंगे। काफ़ी स्ट्रगल भरा जीवन दिखाएंगे दबंगी का, बहुत ही अच्छा दिखा रहे हैं। जो उसका कंपटीशन है, किडनैपिंग है, बम से फटना है, इतना कुछ आपने देखा। अब जो है शो में लीप आना ज़रूरी है, क्योंकि आपने छोटी बच्ची की कहानी बहुत ज़्यादा देख ली है। और ऐसे में गवर्नमेंट का एक रूल भी है कि छोटे पर्दे पर कम उम्र के बच्चों से शूटिंग जो है ज़्यादा नहीं करा सकते। तो इसलिए आप जितने भी टीवी शो देखो तो छोटे बच्चों के रोल्स बहुत कम हो गए हैं और जो छोटे बच्चों की कहानियाँ शुरू करते हैं वो जल्दी ही लीप देकर उन्हें बड़ा दिखा देते हैं। तो वैसा ही बिल्कुल आपको दबंगी में देखने को मिलने वाला है। दबंगी में अब 20 साल का लीप नज़र आने वाला है, जहाँ पे आपकी प्यारी आर्या यानी कि जो दबंगी के नाम से फेमस है, अब वो बड़ी हो जाएगी। और जो कहानी की शुरुआत ऐसी दिखाई है कि लग रहा है कि वो पुलिस ऑफिसर बनेगी और अपने बाप के काले चिट्ठों को समाज के सामने घसीट कर लाएगी, जहाँ पे उसकी माँ को उसके बाप ने मारा, उसको भी मारने की कोशिश की। ये सब जो है आगे चलकर आपको देखने को मिलने वाला है। लेकिन उसके किरदार कौन-कौन आपको नज़र आने वाले हैं, मेन लीड में आपको rrahul sudhir नज़र आएंगे।
जो काफ़ी लंबे टाइम बाद टीवी पे कम बैक कर रहे हैं। इश्क में मरजावा सीज़न टू में वो नज़र आए थे रियांश के नाम से, राय सिंघानिया के नाम से, वंश के नाम से। ऐसे में जो है फैंस ने उन्हें बहुत प्यार दिया था। अब दोबारा वो टीवी पे कम बैक कर रहे हैं, वो भी दबंगी जैसे शो में सोनी पर। अब देखना है कि शो की टीआरपी कितनी छलांग मारती है, क्योंकि इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है। इनका किरदार क्या होगा वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। पब्लिक की माने तो कहा जा रहा है कि शायद निगेटिव रोल करने वाले हैं। अब बात करते हैं आपके कि प्यारी rachna mistry भी नज़र आने वाली हैं। शायद ये दबंगी का रोल करेंगी, यानी कि आर्या का रोल करती हुई नज़र आएंगी, एक पुलिस ऑफिसर का रोल करेंगी। पहली बार हम इन्हें इस रूप में देखने वाले हैं कि देखते हैं कि अब तक तो ये डरी डरी का रोल करती थी, अब दबंगी टाइप का रोल इनके चेहरे पर कैसा लगेगा। ऐसे में इससे पहले जो है ये स्टार भारत पे ना उम्र की सीमा या कलर पर भी ये नज़र आ चुकी हैं। अब देखना है कि स्टोरी कितनी दमदार होने वाली है। आपको बताया है कि पहले से इसकी स्टोरी बहुत दमदार है, लेकिन सोनी पर है 0.5 टीआरपी निकालना भी बहुत मुश्किल है। तो उम्मीद है कि लीप के बाद 0.4 या 5 तक ये पहुंच सकता है। अगर ये आपका फेवरेट शो है या जो सितारे इसमें आ रहे हैं वो आपके फेवरेट है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।